अब इनका यही काम बचेगा लास्ट में। देखिए क्या हालत होगी। जलेबी पे बात करने लगे, अब जलेबी बनने वाले हैं आने वाले चुनाव में। अब गीत गाने लगे तो दूसरा उन्होंने दूसरा भी काम खोज लिया कि गीत गा के काम चलाएंगे। जम्मू कश्मीर में आ रहे हैं, वहां पे चर्चा करने को नहीं तैयार है। अब हल्ला मचा रहे हो, हम जीत गए, हम जीत गए, हम जीत गए। कहां जीत गए आप भाई?
sudhanshu trivedi जी जवाब दीजिए, sudhanshu trivedi जी जवाब दीजिए।
जैसे 240 लाख आप हारे हो बैसाखी पे सरकार।
बिखरा शीशे सा शहर, लगी कुछ ऐसी नजर, बिखरा शीशे सा शहर, अपनों के मेले में मीत नहीं पाता हूं, गीत नहीं गाता हूं, गीत नहीं गाता हूं। तो आप लोगों के साथ ये स्थिति। मगर एक बात मैं कहना चाहूंगा नाविका जी, एक प्रिया जी, अब सोचिएगा उत्तर प्रदेश में क्या होगा। अभी आप कह रहे हैं कि अखिलेश जी हरा सकते हो, एक लाख बहत्तर हजार से जीते थे
अरे क्या मारा ये तो बैक।
बाप रे बाप,
ओहो,
और राहुल गांधी तीन लाख बानवे
ये
I didn't see that coming.
हजार से जीते हैं।
ये गूगली, ये गूगली बहुत,
सोचिए सोचिए।
नहीं, उत्तर प्रदेश की बात करें, अगर आपने पहले लास्ट में उत्तर प्रदेश बोला इसलिए उत्तर प्रदेश की बात बता दूं। देखिए उत्तर प्रदेश में तो ये लोग ना सूरज से जंग लेने आते हैं। जो उत्तर प्रदेश में सूरज से जंग लेगा वो, वो सिपाही मोम के निकलते हैं, पिघल के वापस आ जाते हैं। वहां पे श्री अखिलेश यादव जी सूरज की तरह हैं, उनसे कहाँ लड़ेंगे ये? ये तो हार के अपने घर चले जाते हैं चुपचाप, फिर उत्तर प्रदेश का नाम लेने से भी डरने लगते हैं। इसलिए आ, ये बात तो सच है कि अगर भारतीय जनता पार्टी को कोई हरा सकता है तो वो श्री अखिलेश यादव जी हैं। दूसरी बात, जहां तक जलेबी का आपने बोला, जलेबी में बिल्कुल सही कह रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी जलेबी के चक्कर में ही जलेबी बन जाएगी आने वाले चुनाव में। मैं आपको सच कह रहा हूं, ये अब जलेबी बन चुके हैं। देखिए जीतने के बाद भी इनको अच्छी बातें करनी चाहिए। अरे जीते हैं आप, बराबर का वोट शेयर आया है सुधांशु जी, ऐसा नहीं कि आप एकदम एक तरफा जीत गए हैं, एक को दस परसेंट वोट मिला, आपको नब्बे मिल गया, फिर भी नफरत का जहर घोल रहे हैं बैठ के यहाँ पे। फिर भी आपकी आत्मा वही नफरत की बात करने लगी, कौन जीता सबसे ज्यादा वोट से, कौन जीता?
वाह,
अरे यार वो खान जीत गया तो बेचारे उसको बता रहे सबसे ज्यादा वोट से जीत गया, वो नहीं जीता वो जीत गया। क्यों नफरत की बातें करते हो? जो जनता ने वोट दिया वो जीत गया। भाई जनता है ना, ये जनता जनार्दन है, जिसको ज्यादा वोट देगी वो जीत जाएगा। भाई आप आप, आप क्यों जम्मू में हार गए, वहां आवाज नहीं निकली, वहां चुप हो गए।
कमाल है। कुछ दिन पहले जब कुछ दिन पहले जब मोहब्बत की दुकान में नॉन बायोलॉजिकल पीएम कहा जा रहा था, एक तिहाई प्रधानमंत्री कहा जा रहा था, ये डर गए हैं, झुक गए हैं, हार गए हैं, छप्पन इंच इनका खत्म हो गया है, तब मोहब्बत, साइकोलॉजी टूट गई है, तब आपको मोहब्बत नहीं याद आई।
कमाल की बात करते हैं आप, आज तो नफरत की बात मत कीजिए कम से कम। मैं बोल लूं,
मोहब्बत आज याद आ रही है सुधांशु जी। ये आज मोहब्बत का कौन सा ऐसा आ, घड़ी आ
देखिए नहीं मेरी बात पूरी हो जाए। देखिए
हाँ देखिए
गई है?
नाविका जी ये ठीक नहीं है। नाविका जी देखिए दस सेकंड बोलने दीजिए, अन्याय है। अगर अन्याय कम से कम पत्रकारिता में न्याय कीजिए। मैं अब दस सेकंड बोलने दीजिए, मैं अभी बोला भी नहीं हूं, आप मेरी आधी बात लेके चले गए। अगर सुधांशु जी कोई बुलवाना है तो हम लोग को उठा दीजिए, हम उनका भाषण सुनने थोड़ी आए यहाँ पे।
अरे भैया, हम कौन होते हैं किसी को उठाने वाले?
भाई हमें भी बुलवाइए ना, हमें काउंटर करने का मौका दीजिए, तो ठीक नहीं है।
जन, जनता जनार्दन जिसकी आपने बात की वही तय करती है।
नहीं तो आप मुझे बोलने ही नहीं दे रहे हैं, मैं दस सेकंड भी नहीं बोला, आपने कहा बस बस हो गया हो गया। अरे मेरी बात तो सुन लीजिए, मेरी बात तो पूरी हो जाए।
नहीं नहीं,
मैं जनता की तरफ से बोल रहा हूं।
साठ सेकंड का समय होता है।
देखिए सुधांशु जी आजकल देखिए गीत, अरे तो बोलने दीजिए। सुधांशु जी तो यहाँ तीन, यहाँ पांच मिनट बोले, वहां साठ सेकंड नहीं है क्या? तैतीस सीट वाले पांच से नहीं, यहाँ पांच मिनट बोलेंगे और तैतालीस
आज
पांच
सीट
जीते हैं,
मिनट, अरे भैया
वाले को आप दस सेकंड साठ सेकंड गिर रहे हैं। कमाल है भाई। आप मेरी बात सुन लीजिए, <laughs> मेरी बात सुन लीजिए।
आज आज की जीत में अड़तालीस सीटें हैं, आपकी सैंतीस से ज्यादा हैं।
आप सुधांशु जी गीत गाने सुनिए, अरे सुन लीजिए सुधांशु जी, सुधांशु जी आजकल गीत गाने लगे हैं, अब इनका यही काम बचेगा लास्ट में। देखिए क्या हालत होगी। जलेबी पे बात करने लगे, अब जलेबी बनने वाले हैं आने वाले चुनाव में। अब गीत गाने लगे तो दूसरा उन्होंने दूसरा भी काम खोज लिया कि गीत गा के काम चलाएंगे। जम्मू कश्मीर में आ रहे हैं, वहां पे चर्चा करने को नहीं तैयार है। अरे भैया एक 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 आप जीते, एक इंडिया गठबंधन जीता, टाई हो गया है मैच, और आप हल्ला मचा रहे हो हम जीत गए, हम जीत गए, हम जीत गए। कहां जीत गए आप भाई?
sudhanshu trivedi जी जवाब दीजिए, sudhanshu trivedi जी जवाब दीजिए।
जैसे 240 लाख आप हारे हो, बैसाखी पे सरकार बना रहे हो, वैसे यहां
अनुराग भदौरिया जी ब्रेक लगाइए, ब्रेक लगाइए, गाड़ी बहुत ज्यादा रफ्तार से जा रही है। सुधांशु जी,
देखिए, आ, शायद भदौरिया जी को पता नहीं था, अगर ऐसा ही था तो उन्हें यहां डिबेट में आने से परहेज करना चाहिए था। समाजवादी पार्टी का तो कोई हरियाणा और जम्मू कश्मीर में लोकल स्टैंड ही नहीं है। परंतु हमने जिस ममन खां का नाम लिया उसका बयान है इस चुनावों में कि हम सरकार में आए तो नूह का बदला लिया जाएगा।
हिंदुस्तान है भाई।
तो भाई ये बताइए सांप्रदायिकता किसने की हो? मैं दर्शकों को याद दिलाना चाहता हूं, अगर हरियाणा में ममन खां जो कहता है कि नूह का बदला लेंगे वो अट्ठानबे हजार से जीतता है कांग्रेस कैंडिडेट, तो लोकसभा में सबसे बड़े अंतर से, यानी हुड्डा जी से ज्यादा जीतता है, तो लोकसभा में राहुल गांधी से तीन गुने ज्यादा अंतर से धुबरी सीट से असम से कांग्रेस का रकीबुल हसन जीतता दस लाख पच्चीस हजार से, जो कि सामान्य धारणा में धुबरी बांग्लादेशी घुसपैठियों का बेस माना जाता है। इसलिए मैंने दर्शकों से कहा कि अच्छी तरीके से समझ लीजिए। और आपने गीत की बात कही तो सुनिए, अटल जी की कविता थी जो 77 में चुनाव में जब वो जनता पार्टी गठबंधन टूट गया था तो उन्होंने दुखी होकर जनता पार्टी के अंदर की लड़ाई के ऊपर लिखी थी, वो आज आपके लिए फिट बैठती है कि लगी कुछ ऐसी नजर बिखरा शीशे सा शहर, लगी कुछ ऐसी नजर बिखरा शीशे सा शहर, अपनों के मेले में मीत नहीं पाता हूं, गीत नहीं गाता हूं, गीत नहीं गाता हूं। तो आप लोगों के साथ ये स्थिति। मगर एक बात मैं कहना चाहूंगा नाविका जी, एक सीरियस थॉट। देखिए, कांग्रेस ने एक बड़ी सफलता हासिल की है, हरियाणा में सारे क्षेत्रीय दलों को किनारे कर दिया है। आज हरियाणा की राजनीति बीजेपी वर्सेस कांग्रेस हो गई, स्पष्ट हो गया। आसाम में उन्होंने एआईयूडीएफ को खत्म कर दिया, बीजेपी वर्सेस कांग्रेस हो गई। तेलंगाना में टीआरएस किनारे हो गया, बीजेपी वर्सेस कांग्रेस हो गई। जेडीएस का वोट खाया, कर्नाटक की बीजेपी वर्सेस कांग्रेस हो गई। भदौरिया जी, अब सोचिएगा उत्तर प्रदेश में क्या होगा। अभी आप कह रहे हैं कि अखिलेश जी हरा सकते हो, एक लाख बहत्तर हजार से जीते थे
अरे क्या मारा है ये तो बैक।
बाप रे बाप,
ओहो,
जवाब जवाब जवाब
और राहुल गांधी तीन लाख बानवे
ये
I didn't see that coming.
हजार से जीते हैं।
ये गूगली, ये गूगली
सोचिए सोचिए,
ये गुगली है भाई,
बहुत बहुत तेज पड़ी।
सुनिए
ये नहीं, ये
लेकिन संजय झा, आ रही हूं आपके पास।
बहुत कठिन है डगर पनघट की।
संजय झा, संजय झा, जो बात मम्मन खान की बताई, ये सवाल वही है।
सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन ले नाविका जी पांच सेकंड, नाविका जी
अगर कांग्रेस पार्टी एक तरफ पोलराइज करेगी तो हिंदू वोट दूसरी तरफ पोलराइज होगा। चुनाव लोकसभा के में नहीं हुआ, लेकिन क्या जनता में ये संदेश अब चला गया है?
नाविका जी, देखिए अभी भी इतना जब जीते हैं सुधांशु जी लेकिन अभी भी मजहब की सियासत कर रहे हैं, धर्म को लेके अभी भी राजनीति हो रही है। ये तो भाजपा देखिए, इस ये भाजपा का डीएनए है, ये कभी कोई बदल ही नहीं सकता है। सुधांशु जी, इस बात को आप मानिए, चुनाव में हार जीत होता है, कांग्रेस का प्रदर्शन अच्छा होना चाहिए था, ये मानता हूं, लेकिन मुद्दे थे इसमें, जवान, किसान, पहलवान, संविधान, बेरोजगारी और जिस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर अभी अभी रहा है हरियाणा में, ये सब लोगों ने देखा है। और इसीलिए हम लोग भी काफी आश्चर्यजनक रहे हैं, हम लोग को एक तरीके से धक्का लगा है कि कांग्रेस पार्टी एक जो कहते हैं जीती हुई चुनाव को हार गई है। आपका ये इस पर खान को लाना या यहाँ पर फिर वही धार्मिक ध्रुवीकरण कोशिश की जो आप कर रहे हैं, ये गलत है, ये नकारात्मक राजनीति है आपका। और इसीलिए हम बताते हैं महाराष्ट्र में भी चुनाव होने वाला है, झारखंड में भी होगा, दिल्ली में भी होगा, अगले साल बिहार में भी होगा। और आप लोग का यही अहंकार जो रहेगा ये आपको अगले चुनाव में डुबा भी सकता है। इसलिए।
लेकिन ये आपका आपका अहंकार तो आज शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट की प्रवक्ता जो हैं प्रियंका चतुर्वेदी, उन्होंने बता दिया कि जहां जहां सीधी लड़ाई है बीजेपी और कांग्रेस, वहां आपको सोचना पड़ेगा। और मैं राजेश गुप्ता जी जो प्रवक्ता हैं आम आदमी पार्टी के, उनसे पूछना चाहती हूं। सवाल सीधा है, इंडिया अलायंस में कांग्रेस पार्टी क्या अलायंस को एक साथ रखने में विफल हुई है और इसलिए क्या आ, हरियाणा में कांग्रेस पार्टी को वोट डिवीजन से कहीं ना कहीं खामियाजा भुगतना पड़ा है? और आम आदमी पार्टी जो कह रही थी कि उनका बहुत बड़ा स्टेक है हरियाणा में, आज आम आदमी पार्टी क्या कहेगी? जीरो सीट।
देखिए देखिए इसमें कोई दो राय नहीं कि अगर आप अरविंद केजरीवाल जी का ट्वीट देखें तो उसमें बहुत क्लियर है कि किसी भी चुनाव को हल्के में नहीं लेना चाहिए। ये सभी जानती है कि बीजेपी किस किस्म से चुनाव लड़ती है। आपने अभी एक बात कही कि अगर कांग्रेस पोलराइज करेगी, मेरा ये कहना है कि कांग्रेस तो जो कर रही है उसके बारे में तो कांग्रेस के लोग बताएंगे, लेकिन बीजेपी किस तरीके से पोलराइज कर रही है ये मेरे बड़े भाई सुधांशु जी ने अभी भी बोल दिया कि पोलराइजेशन करो और 80 वर्सेस 20 की स्टेटमेंट इनकी है, हमारी नहीं है। लेकिन खैर मैं इनको बधाई देता हूं, आज ये जीते हैं और इनको बहुत बहुत बधाई, क्योंकि जिस किस्म की एंटी इनकम्बेंसी दिखाई दे रही थी, किसान, जवान, पहलवान जिस तरीके से बार बार नाराज थे, तो अभी ये विश्लेषण कांग्रेस को भी करना और हमको भी करना और सबको करना पड़ेगा कि भाई इतनी बड़ी हार या ये कहना चाहिए बीजेपी की ऐसी जीत कैसे हो गई। रही हमारी बात, हमें अभी भी जो वोट परसेंट मिला है वो 1.79 है, हम तो नई पार्टी है। जेजेपी जैसी पार्टी को 0.90 का वोट शेयर मिला। और एक बहुत मजेदार कहानी है कि जिसके साथ भी बीजेपी जाती है, जैसे जेजेपी हो या पीडीपी का कांग्रेस जो कश्मीर में हाल हुआ है, या वाईएसआर कांग्रेस का जो आंध्रा में हुआ, जो इसके साथ गठबंधन में भाजपा के साथ गया, उसकी बर्बादी लगभग तय हो जाती है, बिल्कुल बहुत बुरा हाल हो जाता है। अब हमारी जहां तक बात रही, हमें अभी क्योंकि आपने कश्मीर पर बात नहीं करी, लेकिन
तो क्या ये क्या ये कांग्रेस के साथ जाने वालों की हालत नहीं है? नहीं नहीं, ये कांग्रेस के साथ जाने वालों की हालत नहीं है, तभी तो आपका ये हाल हो गया।
नहीं, वो कांग्रेस की हालत हो जाती है, उनके नहीं। वो फायदा उठा के कांग्रेस के पास संगठन नहीं होता।
देखिए, हमने तो हमारा तो कोई गठबंधन अभी कांग्रेस के साथ था नहीं, उसमें इंडिया अलायंस के तौर पे है जो लो, जो लोकसभा के अंदर है भारत के तौर पे, लेकिन स्टेट वाइज तो हमारा कोई गठबंधन नहीं था। बल्कि अगर आप देखें तो मुझे लगता था आप मुझे भी थोड़ी सी बधाई दे देंगी।